अभिनेत्री गहना वशिष्ठ का असली नाम वंदना तिवारी है। उनका जन्म छत्तीसगढ़ के चिरमिरी गांव में हुआ है। गहना को शुरू से ही अभिनय और मॉडलिंग में रुचि थी। उन्होंने साल 2012 में मिस एशिया बिकनी का खिताब अपने नाम किया था। वहीं कई विज्ञापनों के साथ ही हिंदी और तेलुगु सिनेमा में अपनी प्रतिभा दिखाकर कई बार पहले भी सुर्खियों में रह चुकी हैं। अभिनेत्री गहना वशिष्ठ अपनी एल्बम सॉन्ग के शूट के लिए नागपुर आई। इस दौरान हमारी संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने गहना से खास बातचीत की है। आइए डालते हैं एक नजर।
गहना वशिष्ठ ये जो आर्टिस्ट है बॉलीवुड का बहुत ही जाना पहचाना नाम है और राज कुंद्रा के बाद जो है जो मतलब कंट्रोवर्सी चली उसके बाद जो है गहना वशिष्ठ का नाम जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब आ, लोगों को पहचाना जाना पहचाना लगने लगा है। और वैसे भी आ, ये तो एक बात हुई, दूसरी भी सिक्के की एक पहलू है कि आश- एशिया अवार्ड से बिकनी एशिया अवार्ड से उन्हें नवाजा गया है। हमारे साथ वो है नागपुर में, वो जिस दिन इस एल्बम के शूट के लिए आए हैं, क्या बताओगे? सबसे पहले तो कम बैक आप करने जा रहे हो, क्या बताओगे?
आ, मैंने लास्ट वन ईयर कोई काम नहीं किया क्योंकि मैं फोर्थ ऑफ फरवरी 2021 को अरेस्ट हो गई थी और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जून को मैं बाहर आई। उसके बाद मैंने कोई काम नहीं किया, तो ये मेरा पूरी तरह से कम बैक है और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आरडी के साथ मैंने पहले भी काम किया हुआ था और मुझे पता है कि he is very professional, very committed, तो और मुझे आउटपुट पर भी बहुत ज़्यादा यकीन है। मुझे मालूम है कि आउटपुट बहुत अच्छे आने वाला है और हम लोग ये गाना जी म्यूज़िक के लिए कर रहे हैं, तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ।
बिल्कुल, पहली बार आप नागपुर आए हो या इससे पहले आए आ चुके हो, क्या क्या बताओगे नागपुर के बारे में?
नहीं, मैं इसके पहले नागपुर आ चुकी हूँ। मुझे नागपुर के लोग बहुत अच्छे लगते हैं। आप मेरी जो ड्रेस है वो देख सकते हैं, ये नागपुर से ही हम लोगों ने ली है ट्रेंड से। और just look at my makeup, सारी चीज़ें नागपुर की है। यहाँ पे जो एंटायर यूनिट है वो नागपुर की है। They are very dedicated, very talented. और पता है क्या है, नागपुर के लोगों को ना एक्सप्लोर करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि क्या हो जाता है जब तक आपको एक्सपोजर नहीं मिलता है आपके टैलेंट की वैल्यू नहीं होती है, क्योंकि ब्रांड अब तभी बनते हैं जब जब लोग आपको जानना शुरू करते हैं। तो नागपुर में बहुत ज़्यादा टैलेंट भरा हुआ है और मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं ऐसा कुछ अच्छा करूँ कि नागपुर के लोगों को पूरी दुनिया जान सके।
बिल्कुल। आ, मुझे ये बताइए कि जिस तरह से मतलब आ, जो एक साल गुजरा है उसके बाद आप फिर से कम बैक कर रहे हो, तो जो पास था उसका कुछ परछाइयाँ जो बोलते हैं ना, वो कुछ ऐसे लग रहे लाइफ पे आई है या उससे कुछ लग रहा है डिप्रेशन है या काम पे उसका असर हुआ है?
नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि होता क्या है जब आप गलत होते हैं ना तो आपकी ज़िंदगी में असर पड़ता है चीज़ों का। अगर दीवारें खुरदुरी हों तो हमें डिस्टेम्पर ज़्यादा लगाना पड़ता है। तो ना तो मेरे घर की दीवारें खुरदुरी हैं और ना मैं कमज़ोर हूँ, मैं बहुत मजबूत हूँ और ना मैं डरी हूँ और ना मुझे किसी भी किस्म की किसी भी किसी को सफाई देने की ज़रूरत है। मैं पहले जैसी थी, मैं आज भी वैसे हूँ। मैं बॉम्बे शहर में काम करने आई थी, मैं आज भी काम करूँगी और मैं पहले से ज़्यादा करूँगी। जिन लोगों ने मुझे फंसाया, जिन लोगों ने सोचा कि शायद मैं ऐसे रुक जाऊँ, मैं उनके सामने चैलेंज लेकर आऊँगी और उनकी सोच से भी ज़्यादा बड़ी बन के दिखाऊँगी।
आ, रोमिल, आपसे मेरा सवाल है कि नागपुर की मतलब आप जी नागपुर में शूट करने जा रहे हो एक एल्बम का, आ, क्या बताओगे इस एल्बम के सॉन्ग के बारे में और यहाँ की जो मतलब यूथ है या यहाँ के जो भी आर्टिस्ट है उनका मतलब इसमें कितना सहभाग है?
आ, सबसे पहले चीज़ ये है कि मैं नागपुर से ही हूँ और मैं नागपुर मेरी कर्म भूमि है और मैं नागपुर में सच में टैलेंट बहुत है। अगर सच में परखा जाए तो उसे निकल बाहर निकाला जाए तो टैलेंट बहुत है और जो मैं हर बार कोशिश करता आ रहा हूँ, हम हमेशा करूँगा। तो आ, मैं चाहता तो मुंबई भी रहकर कर सकता, लेकिन ये नागपुर में मेरा एक मुंबई भी रहता हूँ और मैं नागपुर भी। और यहाँ नागपुर में जैसे मेरे साथ में अक्षय रॉय हैं, म्यूज़िक डायरेक्टर एंड सिंगर, जो इस, जिस दिन से गाने के हैं वो भी नागपुर से ही हैं। लेकिन हम नागपुर से होकर भी हम मुंबई में हैं, लेकिन हमें हमारा नागपुर नहीं भूला है। हमें मालूम है कि यहाँ वो टैलेंट है और अपने टैलेंट को हमें निकालना है। जैसे इस एल्बम में आप देखने जाएंगे कि जिस दिन से मैं ऑलरेडी एक स्टैब्लिश्ड आर्टिस्ट गहना वशिष्ठ, जिसको सारे सब लोग जानते ही हैं, इसमें हम एक न्यू कमर आर्टिस्ट नागपुर से जो हैं हर्षल गुनाड़े, जो मेल लीड आर्टिस्ट हैं हमारे, जिनको हम नागपुर से उस अपकमिंग टैलेंट को बॉलीवुड इंडस्ट्री में लॉन्च करने जा रहे हैं गहना के अपोजिट में। और इसी के साथ साथ हमारे साथ में हेमंत सिडाना हैं, वो हमारे साथ सेकंड इसमें लीड में आ रहे हैं। इसके अलावा एंटायर सपोर्टिंग आर्टिस्ट जो है वो नागपुर से ही है, male and female artist around fifty to sixty supporting artist हैं। इसके अलावा इस नागपुर में जैसे कॉस्ट्यूम की बात की जाए तो ट्रेंस ट्रेंस से हमने धर्म पे ट्रेंस आप सब जानते ही हैं, वहाँ से हमारे सारे आउटफिट गहना ने जो पहने हैं इस एल्बम में, जो पहने आप देखने वाले हैं सब ट्रेंड से हैं। इसके अलावा जो स्टाइलिंग पार्टनर है जो समायरा एंड न, र, हाँ? राहेरा एंड नवनीत, आप ये ऑलरेडी एक बहुत अच्छे फैशन डिज़ाइनर हैं, स्टाइलिस्ट हैं। इसके अलावा आप गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर अपने नागपुर से ही है, जो पूरे विदर्भ एंड महाराष्ट्र में फेमस है, अर्चना राठौड़ जी और इनकी पूरी team, Rekha ma'am, Kavita ma'am, Anita ma'am, बहुत बड़ी टीम। तो ये अपने नागपुर से ही है। तो हमारे नागपुर में ऑलरेडी अच्छा खासा टैलेंट है, अगर हम सही तरीके से निकालें तो, और वही मैं कोशिश कर रहा हूँ अपने गाने के माध्यम से।
बिल्कुल, आ, कौन किस तरह का ये सॉन्ग रहने वाला है, क्या बताओगे दर्शकों को, क्या नया लेकर आए हो?
ये ये देखिए, नया कुछ नहीं होता, नया है ना, आ, हर गाना अपने तोड़ मरोड़ के चीज़ें बनाई जाती हैं, ठीक है, नया कुछ नहीं देखने को मिलता, बस पुरानी चीज़ों को तोड़ के कुछ मरोड़ के कुछ अपना से एक ढंग ढंग डाल दिया जाता है। बस नया ये है कि पहली बार इस गाने, मैं एज अ प्रोड्यूसर एक्टर तो कई बार आया हूँ, इस गाने को पहली बार मैं डायरेक्टर डायरेक्शन देने जा रहा हूँ गहना के साथ में। गहना ऑलरेडी एक स्टैब्लिश डायरेक्टर भी हैं और इस गा, गाने को गाने में जैसे कि मैंने कहा मैं पहली बार एक डायरेक्टर के रूप में उतर रहा हूँ, वैसे ही इस गाने में पहली बार एक अपने नागपुर से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि न्यू कमर बॉलीवुड इंडस्ट्री में लॉन्च हो। ये गाना मेरे लिए बहुत बहुत ही प्यारा है, जिसको लिखा और गाया है, म्यूज़िक दिया है अक्षय रॉय ने। और ये गाना आप अक्षय से कुछ सुने, इनके दो बोल अक्षय आपको खुद सुनाकर बताएंगे और आप हर्षल या हेमंत से, इनसे भी पूछें कि हमारे टैलेंट, हमने जो कोशिश की है कि वो इस टैलेंट के वो मेरे बारे में या प्रोडक्शन या बॉलीवुड इंडस्ट्री के बारे में आपको वो खुद सजेस्ट करेंगी कि किस तरीके से मैं काम करता हूँ या वो मेरे माध्यम से आगे या अपने टैलेंट के माध्यम से आगे, आगे आ रहे हैं।
हमारे साथ जो है जो एल्बम के सिंगर है अक्षय रॉय हमारे साथ है। क्या बताओगे सर, गाने के दो बोल अगर बोल सकते हो तो प्लीज़ बता दीजिए।
बिल्कुल बोलेंगे। सॉन्ग तो वैसे तो फंकी टाइप का है, लोगों को भी पसंद आएगा। हाँ। जिस दिन से देखा है तारीफें तेरी कर रहा हूँ, तुझको पटाऊँ कैसे सोच सोच के मर रहा हूँ। मेरी जान है तू माने या ना माने मैं तो कह रहा हूँ, तुझको पटाने को मैं क्या क्या नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद रैप स्टार्ट होगा।
बहुत ही अच्छा गाना है, आ, सबको बेस्ट लक इस गाने के लिए। हमने देखा कि nagpur में जो है बहुत ही आ, अच्छा सॉन्ग जो है यहाँ पे शूट होने जा रहा है, जिसमें आ, लीड एक्ट्रेस जो है गहना वशिष्ठ है। और देखते हैं कि कुछ ही दिन बाद ये जो है सॉन्ग जो है हमें देखने मिलेगा जी म्यूज़िक पर। देखते हैं कि ये कैसा रहेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur।